अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोग के लिए बेहतरीन Kaju paneer की रेसिपी लेकर आए हैं। आप इसको एक बार बनाकर खाएंगे तो आप इसकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रह पाएंगे। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए पहले हम काजू को भिगोएंगे। तो हमने यहाँ पंद्रह बीस काजू लिए हैं, उनको हमने भिगो दिया है। अब एक कटोरी में हम मसाला पेस्ट बनाएंगे। तो हमने एक टीस्पून तीखी वाली लाल मिर्च, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून कसूरी मेथी का पाउडर शामिल किया है। कसूरी मेथी को हमने भूनकर हाथों से मसल कर डाला है। अब इसमें हम पानी डालेंगे तकरीबन तीस एम एल और मिक्स करके इसका हम पेस्ट बनाकर इसको एक साइड रख देंगे। जब तक मसाला हमारा फूल रहा है तब तक हम कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम वन थर्ड कप तेल डालेंगे और उसमें हम पंद्रह बीस काजू और डालेंगे, क्योंकि हम काजू पनीर बना रहे हैं तो काजू हम इसमें ज़्यादा यूज़ करेंगे। काजू का कलर हल्का चेंज होते ही हम इसको बाहर निकाल लेंगे, ज़्यादा डार्क कलर नहीं होने देंगे। और फिर इसमें साढ़े तीन सौ ग्राम पनीर शामिल करेंगे। पनीर का भी कलर हम चेंज नहीं होने देंगे और इसको भी हम काजू के साथ एक प्लेट में निकाल लेंगे। काजू पनीर हमारा फ्राई हो गया है। अब हम इसी तेल में एक टेबलस्पून देसी घी शामिल करेंगे। साथ में डालेंगे एक टीस्पून ज़ीरा, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, एक तेज़पत्ता, आठ दस दाने काली मिर्च के, चार लौंग। तमाम इंग्रेडिएंट्स को हम हल्की आंच पर फ्राई करेंगे। जब इनके फ्लेवर्स तेल में आ जाएंगे तो हम दो मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको हमने बहुत बारीक चॉप किया है, वो डालेंगे और प्याज को हम गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज हल्की गोल्डन हो गई है तो हम इसमें दो हरी मिर्च बारीक काट कर डालेंगे। हरी मिर्च को हम प्याज के साथ दो मिनट पकाएंगे और फिर इसमें दो टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अब अदरक और लहसुन के पेस्ट को अच्छी तरह से हमें भूनना है। तकरीबन तीन चार मिनट हमने अदरक लहसुन को भून लिया है और जब हमारा अदरक लहसुन भुन जाएगा तो हम इसमें मसाला पेस्ट ऐड करेंगे, जो हमने हल्दी, धनिया, मिर्च और कसूरी मेथी का बनाया है। थोड़ा सा पानी भी बाउल में डालकर वो पानी भी इसमें ऐड कर देंगे।
अब मसाले को हम ढककर पाँच मिनट हल्की आंच पर पकने देंगे ताकि ये अंदर तक पक जाए। अब जो काजू हमने भिगोए थे वो हम मिक्सी के जार में डालेंगे। साथ में तीन चार क्यूब्स पनीर के ये हमने बाहर निकाल लिए थे और दो टेबलस्पून दही लेंगे। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट हमारा तैयार है। अब मसाला चेक कर लेते हैं। देखिए मसाला अच्छी तरह से भुन गया है और तेल भी मसाले से अलग हो गया है। दो तीन मिनट और भुनेंगे। मसाले को अच्छी तरह से भूनने के बाद अब हम इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर की प्योरी शामिल करेंगे और इसको भी हम मसाले के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। साथ में हम नमक डालेंगे। नमक अभी तक हमने डाला नहीं था तो एक छोटा चम्मच हम नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब एक बार फिर मसाले को हम अच्छी तरह से भूनेंगे। जितना हम मसाले को भूनेंगे, ग्रेवी उतनी ही अच्छी बनेगी। अब देखिए मसाले से तेल अलग हो गया है तो हम वो काजू, पनीर और दही का पेस्ट जो हमने बनाया था वो शामिल करेंगे। साथ में थोड़ा पानी भी डालकर वो पानी भी इसमें हम शामिल कर देंगे। जो साबुत गरम मसाले हमने डाले थे तो एक एक करके वो मसाले हम बाहर निकाल देंगे। अब शामिल करेंगे इसमें वन फोर्थ कप क्रीम। आप मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। अब क्रीम डालकर भी हम इसको तेल अलग होने तक भुनेंगे। मसाले हमारे अच्छी तरह से भुन गए हैं और देखिए तेल भी कढ़ाई के किनारों से दिख रहा है तो इसमें एक कप पानी शामिल करेंगे। पानी डालकर मिक्स करेंगे और एक उबाल आने के बाद इसमें फ्राई किया हुआ काजू और पनीर ऐड कर देंगे। रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। देखिए कितनी शानदार ग्रेवी हमारी बनी है। अब इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। मिक्स करेंगे और इसको ढककर हम पाँच मिनट पकाएँगे। ज़्यादा नहीं पकाएँगे क्योंकि मसाला भी हमने अच्छी तरह से भुना है और काजू पनीर भी हमने फ्राई करे हुए डाले हैं। और पाँच मिनट बाद हम इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे। हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। और देखिए हमारी शानदार लाजवाब काजू पनीर की सब्ज़ी तैयार है। इसको आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। हमें यकीन है कि ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।